ऑलराइट गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो फाइनली यहाँ पे जुजुत्सु काइसेन का न्यू एपिसोड आ चुका है और ये एपिसोड सच में काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है। इसमें काफ़ी सारे फाइट सीन्स हैं, जिस वजह से मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले आप इस एपिसोड को पूरा देखिए। तो कई लोग मेरे से पूछते हैं comment सेक्शन में कि भाई यार आप ये एपिसोड कहाँ पे देखते हो, अटैक ऑन टाइटन के, जुजुत्सु काइसेन के, टोक्यो रिवेंजर्स के। तो यार इसके लिए मैं आपकी एक हेल्प करना चाहता हूँ। मैंने सोचा कि यार आप लोगों को ईजिली ये सारे एपिसोड्स मिले, तो मैं जनरली जितना भी टाइम मेरे को मिलता है मैं comment सेक्शन में बताता हूँ और वहाँ पे आप लोगों के इन्हीं सवालों का जवाब देता हूँ। लेकिन इसी के साथ साथ मैं सोच रहा हूँ ये जो न्यू एपिसोड आ रहा है वो मैं अपने Telegram Channel पर डालना शुरू करूँ, जिस वजह से आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत ना पड़े। वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो और साथ ही साथ ऑनलाइन भी देख सकते हो। वहीं पर मैं सारी लिंक्स वगैरह प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि आप जानते हो यूट्यूब ये सारी चीज़ें अलाउ नहीं करता है। ओके, तो यार उसके लिए आप मेरा Telegram Channel फॉलो कर सकते हो, ठीक है, Subscribe कर सकते हो उसको, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर मैं comment सेक्शन में पिन कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए फिर बाकी बातें वीडियो के एंड में कर लेंगे, अभी के लिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। एपिसोड की शुरुआत में यहाँ पे हमें जोगो का सीन दिखाया जाता है और भाई ऐसा लगता है कि उसकी यहाँ पे ऐसी तैसी हो रही है। सुकुना उसकी लंका लगा रहा होता है यहाँ पे, क्योंकि भाई ऑब्वियस सी बात है यार सुकुना काफी ज्यादा पावरफुल है, किंग ऑफ कर्सेस है वो। तो जोगो भी यही सोचता है कि उसको ये तो पता था कि इन दोनों की ताकत में जमीन आसमान का फर्क होगा, लेकिन इतना ज्यादा फर्क उसने नहीं सोचा था। वही दूसरी ओर हमें मेगुमी का सीन दिखाया जाता है जिसके सामने टोजी होता है और वो काफी ज्यादा फुर्तीला होता है, वो भी बिना किसी कर्स एनर्जी के। इसी बात से यहाँ पे मेगुमी को टेंशन हो रही होती है और वो यही सोचता है कि उसको आगे क्या करना चाहिए। बस उसे इस समय जीत पे फोकस रखना होगा, उसे ये विजुअलाइज करना होगा कि वो जीतेगा। जिसके बाद वो यहाँ पे अपने एस्केप रैबिट्स टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिससे कि काफी सारे रैबिट्स उसको चारों ओर से घेर लेते हैं। इवन वो टोजी को भी यहाँ पे घेर लेते हैं, बट टोजी की जो इंस्टिंक्ट्स होती है वो काफी ज्यादा शार्प होती है, जिस वजह से वो आसानी से यहाँ पे मेगुमी तक पहुंच जाता है। उसके ऊपर अटैक करने ही वाला होता है वो, लेकिन भाई मेगुमी उससे बाल बाल बचता है, उसको वो डॉज कर देता है और वो उसके बाद यही कहता है कि भाई प्योर इंस्टिंक्ट पे खेल रहा है बंदा, ऐसा हो कैसे सकता है। वो जब यहाँ से भाग रहा होता है तो उसको पता होता है कि वो फिर से अपने डोमेन का इस्तेमाल नहीं कर सकता, क्योंकि उसके पास इतनी कर्स एनर्जी बची ही नहीं है और इसी वजह से उसको जल्द से जल्द ये लड़ाई खत्म करनी होगी। वो इस लड़ाई को और लंबा नहीं खींच सकता, तो उसको एक छोटी सी लड़ाई का रिस्क उठाना होगा और उसी में उसका किस्सा खत्म करना होगा, ठीक है ना। वही दूसरी ओर हमें शोको और मासामिची का सीन दिखाया जाता है और इन लोगों ने यहाँ पे एक मेडिकल टेंट टाइप सेटअप कर दिया होता है, क्योंकि यार इनको काइंड ऑफ पता ही था कि यहाँ पे काफी बुरी चीजें हो सकती है और शोको का यहाँ पे होना काफी ज्यादा जरूरी है। भले शोको कहती है कि मैं ये सब खुद भी संभाल लेती है, लेकिन मासामिची यही कहता है कि मेरा यहाँ पे होना जरूरी है, मुझे तुम्हें प्रोटेक्ट करना होगा, क्योंकि सिर्फ इस समय तुम ही हो जो कि बाकी लोगों को हील कर सकती हो। तो शोको यही कहती है कि अच्छा हुआ हमने नानामी की कॉल का वेट नहीं किया और हम खुद ही यहाँ पे पहले ही आ गए और सब कुछ सेटअप हमने कर लिया, ये काफी अच्छा आइडिया था। इधर हमें फिर से मेगुमी का सीन दिखाया जाता है और उसे पता होता है कि यार उसके पास सिर्फ एक ही चांस है टोजी को हराने का, जिस वजह से वो यहाँ पे उसको एक गली के अंदर लेकर आ जाता है और उसे पता होता है कि यार टोजी काफी ज्यादा फास्ट है, लेकिन इस गली के अंदर अब टोजी के पास ज्यादा मूवमेंट की जगह नहीं होती है। ऐसा नहीं होगा कि वो कहीं से भी उसके ऊपर अटैक कर देगा, तो सामने सामने की लड़ाई है और अब मेगुमी को पूरी तरह से प्रिपेयर होना होगा एक सही टाइम पे अंदाजा लगा के उसको टोजी के ऊपर हमला करना होगा, क्योंकि वो स्पीड का जजमेंट तो ले ही नहीं सकता, क्योंकि भाई ये बंदा सुकुना के लेवल का है जो टोजी है <laughs> सामने जो उसके खड़ा है, ठीक है। साथ ही साथ वो अपने बाकी शिकिगामी पे भी डिपेंड नहीं हो सकता है। तभी यहाँ पे टोजी आगे बढ़ता है अटैक करने के लिए और नीचे जो रैबिट होता है वहां पे एक होल टाइप आ जाता है, जिस वजह से टोजी अपना अटैक मिस कर देता है और मेगुमी को लगता है कि शायद उसका प्लान काम कर गया, लेकिन यहाँ पे भाई जैसे वो अपना वेपन निकालता है उसके ऊपर अटैक करने के लिए, तो भाई टोजी ऑलरेडी उसके ऊपर अपना जो ये स्टाफ होता है उससे हमला कर चुका होता है और डॉज करके पीछे भी जा चुका होता है, ठीक है। इसके बाद भाई मेगुमी काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेट होने लग जाता है, उसको समझ नहीं आता भाई अब वो आगे क्या करेगा, उसका ये भी प्लान फेल हो चुका है यहाँ पे। तो जब वो यहाँ पे अपनी शिकिगामी का इस्तेमाल करता है, उसकी टेक्निक का इस्तेमाल करता है, तो उसको देख के टोजी को याद आता है कि यार उसका एक बेटा भी हुआ करता था और उसने उस बेटे का सौदा कर लिया था कि अगर उसके पास इनहेरिटेड भाई क्लैन की जो स्पेशल पावर्स है अगर वो होंगी तो उसके वो ज्यादा प्राइस लेगा, उसके अलावा वो कम प्राइस लेगा। तो यहाँ पे हमें उस आदमी का चेहरा तो ठीक से नहीं दिखाया जाता, लेकिन ये काइंड ऑफ मेरे को नाओबिटो की तरह लग रहा होता है। जिसके बाद यहाँ पे आप जानते ही है क्या हुआ था, ऑब्वियस सी बात है, तो हमें हल्का फुल्का आइडिया है कि टोजी ने अपने बेटे का सौदा कर दिया था और भले उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था इस चीज से और उसे किसी भी चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन एटलीस्ट वो अपने बच्चे के बारे में सोच रहा था कि भाई वो जगह जहाँ पे वो उसको भेज रहा है उस जगह ने कभी भी टोजी के साथ तो अच्छा नहीं किया, उसे वहां जाके कोई फायदा नहीं हुआ था, लेकिन शायद मेगुमी के साथ वहां पे अच्छा हो क्योंकि उसके अंदर काफी ज्यादा टैलेंट है। ये सब सोचने के बाद यहाँ पे जब टोजी उससे उसका नाम पूछता है तो वो अपना नाम फुशिगुरो बताता है और उसे देख के वो समझ जाता है कि ये और कोई नहीं बल्कि उसका खुद का ही बेटा है। तो काइंड ऑफ टोजी यहाँ पे जो अपना खुद का वेपन होता है वो अपने ही सर के अंदर मार लेता है, क्योंकि उसको पता चलता है कि उसी का बेटा है तो उसके ऊपर क्यों अटैक करेगा। साथ ही साथ उसको काफी ज्यादा खुशी होती है कि यहाँ पे फुशिगुरो ने यानी कि मेगुमी ने अपना नाम मेगुमी ज़ेनिन नहीं बल्कि मेगुमी फुशिगुरो ही रखा हुआ है। ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे टोजी ने अपने बेटे को ज़ेनिन फैमिली में बेचा था और हाँ ये कंफर्म है बात कि वो नाओबिटो के साथ ही बात कर रहा था, क्योंकि ये चीज मैंने आपके लिए research करके ढूंढ दी है, ठीक है ना। और यहाँ पे एंड के मोमेंट्स में हमें दिखाया जाता है, इससे पहले जितनी भी लड़ाई हो रही थी तो टोजी की आंखें ब्लैक थी, लेकिन एंड के मोमेंट्स में यहाँ पे टोजी की आंखें बिल्कुल नॉर्मल हो चुकी होती है, जिसका मतलब ये है कि उसको अपने ऊपर पूरा कंट्रोल आ चुका होता है और वो पूरा कॉन्शियस होता है थोड़ी देर के लिए मरने से पहले, और वो यहाँ पे नीचे गिर जाता है। जब मेगुमी यहाँ पे आगे बढ़ता है बॉडी को चेक करने के लिए तो वो देखता है कि भाई इस बंदे का तो चेहरा ही बदल चुका है और ये बंदा था कौन। बट ये है कि बस वो लकी था कि भाई टोजी ने अपनी खुद की जान ले ली, वरना भाई वो पता नहीं कैसे ही लड़ता उससे, है कि नहीं। भले यहाँ पे बीच में मेगुमी को आयरी की प्रेजेंस महसूस हो चुकी थी और उसको पता था कि भाई आयरी ऐसी बंदी है शोको जो कि उसको हील कर सकती है, तो वो थोड़ा बहुत अपने ऊपर डैमेज ले भी सकता था, इसी वजह से उसने थोड़ा बहुत रिस्क भी उठाए और भले उसके काफी अच्छी खासी चोट लग चुकी होती है और वो लड़ने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होता, जिस वजह से वो यहाँ से निकलने लग जाता है। जब वो इधर से जाने वाला होता है शोको से मिलने के लिए, तभी पीछे से हारुटा आता है और भाई उसको स्लैश कर देता है पीछे से भाई, उसके ऊपर अटैक कर देता है। और वो यही कहता है कि भाई मैं इसी काम में तो माहिर हूँ, इसी काम में तो माहिर हूँ मैं, मतलब पीछे से छुप के अटैक करने में माहिर है ये बंदा, ठीक है ना। वही दूसरी ओर हमें शिबुया स्ट्रीम का सीन दिखाया जाता है जिधर पांडा और कुसाकाबे होते हैं और ये लोग एक बिल्डिंग से बाहर आते हैं। इन लोगों ने इस बिल्डिंग को चेक कर लिया होता है और अब इनका ये प्लान होता है कि ये आगे चल के गोजो को ढूंढे और उसकी मदद करे जाके। तो कुसाकाबे को यहाँ पे गुस्सा आता है और वो कहता है भाई तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि हमेशा गोजो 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 लगा रखा है तुमने, उसके अलावा यहाँ पे और भी काफी मासूम लोग फंसे हुए होंगे, इतनी तबाही मची है यार, उनके बारे में तो सोचो, हो सकता है छोटी स्कूल की बच्चियां भी हो यार, उनको हमारी मदद की जरूरत हो सकती है और तुम गोजो गोजो कर रहे हो यहाँ पे। लेकिन असलियत में यहाँ पे भाई वो मन में सोचता है कि उसकी यहाँ पे वाट लग रही है, उसकी फट रही है यहाँ पे। वो गोजो के पास इसलिए नहीं जाना चाहता क्योंकि वो मरना नहीं चाहता है बेसिकली, ठीक है ना। और साथ ही साथ वो पांडा को भी नहीं बता सकता कि बी फाइव का फ्लोर कहाँ पे है, गोजो किधर है, वरना भाई पांडा तो उसको अकेला छोड़ के भाग जाएगा, तो यहाँ पे उसकी रक्षा कौन करेगा। तो भाई इधर वो पांडा को कंफ्यूज करने की कोशिश करता है, इधर उधर सर्च करने के लिए बोलता है लोगों की मदद करने के लिए, ठीक है। तभी यहाँ पे इन दोनों को ही सॉर्सर्स चारों ओर से घेर लेते हैं और ये सॉर्सर्स यही कहते हैं कि अब या तो तुम हार मान लो या तो यहाँ से चले जाओ या तो फिर मरो, है कि नहीं, इनके पास और कोई चारा नहीं होता। तो कुसाकाबे कहता है कि अगर हम इन दोनों में से कुछ कर ही ना पाए तो, तो क्या करोगे तुम और चाहते क्या हो तुम लोग। तो यहाँ पे हमें कुछ सॉर्सर्स का सीन दिखाया जाता है जो कि अंडरग्राउंड में होते हैं और अपना कुछ डिस्कशन कर रहे होते हैं गेटो की बॉडी का कि भाई ये लोग गेटो की बॉडी को किसी ज़ॉम्बी की तरह इस्तेमाल नहीं होने दे सकते और उसको बचाना होगा इन लोगों को। ये सब के सब गेटो के सपोर्टर्स होते हैं, यहाँ पे इकट्ठा हुए होते हैं ये। भले इन सब के बीच में यहाँ पे थोड़ी अनबन हो जाती है कि इन लोगों को असलियत में करना क्या है। इससे पहले कि ये लड़ना शुरू करे तो लेरो यहाँ पे इनको रोकने की कोशिश करता है, वो काफी ज्यादा पावरफुल होता है, ओके। और वो ये कहता है कि अब हमारे रास्ते अलग अलग हो चुके हैं तो हम अपने हिसाब से काम करेंगे, लेकिन याद रखना हम अभी भी फैमिली है और आगे चल के एक ना एक दिन हम फिर से साथ में बैठ के खाना खाएंगे। तो यहाँ पे हमें फिर से इन सॉर्सर्स का सीन दिखाया जाता है और ये लोग कहते हैं कि हम गेटो की इच्छा पूरी कर रहे हैं। और जब ये लोग अपनी सारी बातें बता देते हैं तो ये लोग पांडा और कुसाकाबे को सरेंडर करने के लिए कहते हैं क्योंकि ये जुजुत्सु हाई से है, ठीक है। कुसाकाबे यहाँ पे काफी निराश होता है कि यार इनकी भाई बातचीत तो इतनी जल्दी खत्म हो गई, उसे लग रहा था कि ये लोग बातचीत करते रहेंगे और उसी में टाइम निकल जाएगा, इनको लड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्यों है ना। लेकिन साथ ही साथ उसको ये समझ आ चुका होता है कि वो इस लेवल के सॉर्सर्स से निपट सकता है, उसको ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो वो यहाँ पे अपने न्यू शैडो स्टाइल का इस्तेमाल करता है और अटैक करने के लिए तैयार होता है। इनमें से एक सॉर्सर बिल्कुल तैयार होता है अटैक करने के लिए, लेकिन तभी इनको भाई आवाज सुनाई देती है, काफी तगड़ा एक्सप्लोजन होता है शिबुया में और हमें दिखाया जाता है कि भाई सुकुना इधर जोगो से लड़ रहा होता है और काइंड ऑफ यार जोगो पिट ही रहा होता है, यहाँ पे उसके पास अपर हैंड होता ही नहीं है। सुकुना कहता है कि बस इतना ही दम है क्या तुम्हारे अंदर, भाई चल क्या रहा है ये। तो जोगो कहता है ये अभी खत्म नहीं हुआ है। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है जोगो अपनी भाई अभी तक जितनी भी ताकत का इस्तेमाल किया है वो कुछ नहीं था यार, यहाँ पे वो लावा बना देता है भाई, पूरी जमीन का ऐसी तैसी हो जाती है, यहाँ पे सब कुछ पिघलने लग जाता है लावा की मदद से। और वो अपने भाई लावा अटैक से बिल्डिंग वगैरह पटक पटक के मारता है सुकुना के ऊपर, लेकिन सुकुना को यहाँ पे घंटा कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता है क्योंकि भाई किंग ऑफ कर्सेस है। ये लड़ाई काफी कमाल की होती है, आपको ये एपिसोड देखना होगा तो मेरे टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, वहां पे आप जाके पूरा एपिसोड देख सकते हो। भले इन दोनों की जब लड़ाई हो रही थी तो सुकुना के पास अपर हैंड होता है, आप जानते हैं। वो यहाँ पे जोगो को भाई हवा में उठा के भाई एक ही हाथ से उसको पूरी बिल्डिंग के पार नीचे ले जाता है और इस वजह से यहाँ पे भाई जोगो का पूरा का पूरा मुंह भी टूट चुका होता है। और यही वो सीन है सुकुना का, गंबारे गंबारे, यानी कि लड़ाई करो यार। और ऑब्वियसली बात है वो यही कहता है कि मैं तुम्हारे साथ तब तक खेलता रहूंगा जब तक मैं बोर नहीं हो जाता, थक नहीं जाता मैं। तो बेसिकली यहाँ पे सुकुना के लिए भाई बच्चों का खेल होता है जोगो से लड़ना, और होना भी चाहिए, है कि नहीं। भले एक मोमेंट पे जोगो ये भी याद करता है कि उसने जब गेटो से पूछा था, आपको याद होगा उसने एक बार गेटो से पूछा था कि अगर तुम मेरी पावर को देखो तो तुम मुझे देख के क्या लगता है कि मैं सुकुना की कितने फिंगर्स के बराबर हूँ। तो गेटो ने उस समय उसे बताया था कि वो आठ नौ फिंगर्स के बराबर है, लेकिन वहीं यहाँ पे सुकुना के अंदर अब दस से पंद्रह फिंगर्स है मेरे ख्याल से, है कि नहीं? एग्जैक्ट नंबर आप कमेंट सेक्शन में बताना। तो इसी वजह से यहाँ पे जोगो की सच में वाट लग रही होती है, उसे समझ आ जाता है कि यार पावर डिफरेंस काफी ज्यादा बड़ा है। जोगो यहाँ पे भाई अपनी फुल एनर्जी का इस्तेमाल करता है और वो पूरी बिल्डिंग के अंदर आग लगा देता है और इससे भी सुकुना आसानी से बच जाता है। लेकिन यहाँ पे वो अपने मैक्सिमम मीटियोर अटैक का इस्तेमाल करता है और भाई काफी तगड़ा और बहुत बड़ा मीटियोर बनाने लग जाता है। यहाँ पे तो ऐसा लगता है भाई नरक की शुरुआत हो चुकी है। भाई जोगो की जो ताकत है, मैंने सोचा नहीं था यार इस बंदे के अंदर इतनी खतरनाक ताकत है। ठीक है, इसको देख के पांडा और कुसाकाबे भी शौक हो जाते हैं और वो ये सोचते हैं भाई चल क्या रहा है यहाँ पे, हो क्या रहा है, ये लोग यहाँ से भागना शुरू करते हैं। लेकिन ये सॉर्सर्स इनके रास्ते में आ जाते हैं, तो यहाँ पे कुसाकाबे आसानी से इन दोनों सॉर्सर्स को काट के रख देता है। तो कुसाकाबे इनको समझाने की कोशिश करता है कि भाई अभी हमें यहाँ से निकलना होगा क्योंकि यहाँ पे खतरा है, काफी बड़ा खतरा, दो स्पेशल ग्रेड के कर्सेस यहाँ पे लड़ रहे हैं ऐसा लग रहा है मेरे को। तो इससे पहले कि ये लोग यहाँ से निकल पाए तभी सुकुना इनके पास आ जाता है भाई, और वो कहता है जितने भी इंसान है यहाँ पे मौजूद कोई भी यहाँ से हिलेगा नहीं, अगर तुम में से कोई भी हिला तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा, जब तक मैं सिग्नल नहीं देता ऐसे खड़े रहो। तो भाई यहाँ पे पहले तो भले ही पांडा काफी बार इस बात का मजाक उड़ा चुका है कि जब भी किसी इंसान की बात होती है तो वो कहता है कि भाई मेरे ऊपर तो अप्लाई नहीं होगा ना रूल, क्योंकि भाई मैं तो इंसान हूं ही नहीं। लेकिन वो भी यहाँ पे भाई अब एकदम टिच खड़ा होता है भाई, वो भी बिल्कुल नहीं हिलता, इनके पसीने छूट रहे होते हैं और ये मीटियोर इनके ऊपर आके गिरने वाला होता है और सुकुना बिल्कुल एंड मोमेंट पे भाई ताली बजाते हैं, जिसके बाद ये सबके सब भाई एक सेकंड के अंदर ही गायब हो जाते हैं, भाग जाते हैं। मतलब ये खतरनाक सा मीटियोर भाई इनके ऊपर गिरता है और जोगो कहता है भाई इस खतरनाक अटैक से तो सुकुना भी नहीं बच सकता, चाहे कितना भी ताकतवर क्यों ना हो वो, तो वो भी सही सलामत तो बाहर निकलेगा नहीं। तो सुकुना यहाँ पे आराम से बैठा होता है और वो कहता है कि हाँ सही सलामत निकलता नहीं अगर लगा होता तो। वैसे एक बात बताओगे, तुम अपने डोमेन का इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे? तो जोगो कहता है कि मैं जानता हूं, मैं बेवकूफ नहीं हूं कि मैं तुमसे डोमेन की बैटल में जीत ही नहीं सकता। तो सुकुना कहता है कि ऐसा है क्या, तुम ऐसा इसलिए कह रहे हो क्योंकि तुम गोजो से हार गए थे डोमेन बैटल में। सुकुना कहता है वैसे अभी तो मजा आना शुरू हुआ था, तो चलो फिर ठीक है, अब मैं तुम्हारी स्पेशलिटी से ही लड़ता हूँ। तो वो यहाँ पे कहता है ओपन, जिसके बाद उसके हाथों में भाई फ्लेम्स आने लग जाती है और इसे देख के जोगो काफी ज्यादा शौक हो जाता है क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यार उसके पास फ्लेम्स की पावर है, ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन जितना वो जानता था कि सुकुना की जो टेक्निक्स है वो है काट पीट करना, उसकी यही टेक्निक है, उसको ऐसा लग रहा था, उसे नहीं पता था कि यहाँ पे सुकुना भाई फ्लेम्स का भी इस्तेमाल कर सकता है। और सुकुना यही कहता है कि सिंपल सी बात है, एक कर्स स्पिरिट को कैसे पता होगा मेरी टेक्निक्स के बारे में, और मैं यहाँ पे वो वाला गेम नहीं करने वाला कि तुम्हें सामने से अपनी टेक्निक बताऊंगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला यहाँ पे। तो अब हम एक फायर बैटल करने वाले हैं, तैयार हो जाओ लड़ाई के लिए। तो ये दोनों के दोनों यहाँ पे भाई एक फायर बैटल के लिए तैयार होते हैं और आप लोग जानते ही हैं क्या होगा। यहाँ पे जोगो एक वाइट सी जगह पे आ जाता है और उसका सामना इधर हानामी और डैगन से होता है। वो इन दोनों से बात करता है, इनसे माफी मांगता है कि वो इन दोनों को बचा नहीं सका। तो हानामी ये कहते हैं चिंता मत करो, इसी वजह से तो तुमने माहिटो को लीडर बनाया ना, क्योंकि इंसान मौत से काफी ज्यादा डरते हैं और मौत के बाद भी जो उनका शीशा होता है उसमें वो अपने आप को देखते हैं और उस शीशे में और कोई नहीं बल्कि माहिटो है। तो बेसिकली यार ये कहना चाहते हैं कि भाई जो असली डर है इंसानों के लिए वो माहिटो है, क्योंकि वो बिल्कुल सोल को मैनिपुलेट कर देता है, है ना, ट्रांसफिगर कर देता है और ये लोग ऐसा मानते हैं कि वो आगे चल के काफी ज्यादा ताकतवर हो सकता है। जोगो ये कहता है कि मैं इंतजार करूंगा उस दिन का जब हम फिर से पैदा होएंगे, भले हम पहले जैसे नहीं रहेंगे। जोगो बोलता है कि हम ही असली इंसान है, ये बाकी जो इंसान होते हैं तो नकली है एक तरीके से। तभी सुकुना इधर आ जाता है और वो इसी बारे में बात करता है कि जोगो कैसे अपने आप को इंसान इंसान कहता है और वो यहाँ पे समझने की कोशिश करता है कि जोगो कहना क्या चाहता है असलियत में। वो बेसिकली ये कहना चाहता है जो अभी वाले इंसान है जिनके पास कोई पावर नहीं होती, ना कोई कर्स एनर्जी होती, वो बिल्कुल कीड़े के समान है। असली इंसान का दर्जा इन कर्स स्पिरिट्स को मिलना चाहिए जिनके पास सारी की सारी पावर्स है और जो इतने ज्यादा इवॉल्व हो चुके हैं। ये है जोगो के कहने का मतलब। ओके, लेकिन सुकुना यहाँ पे ये कहता है कि तुम अपने आप को हमेशा इंसानों से कंपेयर करते थे, इंसान बनने की कोशिश करते थे, इसी वजह से तुम कमजोर हो और इसी वजह से तुम हारे। ओके, जब जोगो कहता है कि हाँ शायद तुम ठीक कह रहे हो, तभी सुकुना कहता है कि वैसे मुझे तुमसे लड़के काफी ज्यादा मजा आया क्योंकि मेरे समय में पहले तुम्हारे जितने स्ट्रॉन्ग ओपोनेंट्स नहीं हुआ करते थे, तुम सच में काफी कमाल के हो। तभी यहाँ पे जोगो रोने लग जाता है और वो ये सोचता है कि भाई ये है क्या, वो पहली बार रो रहा होता है यहाँ पे। तो सुकुना कहता है मेरे को नहीं पता। जिसके बाद यहाँ पे भाई ऑब्वियसली जोगो की भी डेथ हो चुकी होती है, वो पूरा जल भुन चुका होता है और ये बेसिकली उसके मरने से पहले का या फिर मैं बोलूँ आफ्टर लाइफ का सीन था जो भी था। अभी सुकुना यहाँ पे भाई सोच रहा होता है कि चलो अब क्या करना है, तभी पीछे उसके कोई आ जाता है और ये और कोई नहीं बल्कि ओराओ में होती है और वो कहती है कि आपका स्वागत है लॉर्ड सुकुना। और सुकुना भी उसको देखते साथ पहचान जाता है और वो कहता है हे कैसी हो तुम ओराओ में, काफी समय हो गया। भाई दूसरी ओर हमें हारुटो का सीन दिखाया जाता है और भाई उसकी तो वाट लग रही होती है, उसके सामने एक कर्स होता है, कर्स स्पिरिट टाइप होता है और मेरे को पता है ये कौन है बट मैं आपको बताऊंगा नहीं, स्पॉइलर मिल जाएगा, ठीक है। बट हारुटो की उसकी देख के वाट लग रही होती है और काफी पिटा भी होता है शायद वो भी। वो यहाँ पे मेगुमी को देखता है तो मेगुमी के तो होश उड़ चुके होते हैं भाई, उसके भी खून वून निकल चुका होता है, उसकी भी वाट लगाई होती है स्पिरिट ने, ठीक है। तो भाई हारुटो कहता है भाई उठो यार, सो सो तुम सो क्यों रहे हो भाई, मेरी मदद करो। तो भाई वो क्या ही मदद करेगा, अब तूने उसकी वाट लगाई आधी तो है कि नहीं। तो यार मैं अब आपको स्पॉइलर वगैरह नहीं देना चाहता, मुझे पता है ये करेक्टर कौन सा है और अब जो होने वाला है जुजुत्सु काइसेन में मैं बता ही नहीं सकता भाई। मैं चाहता हूँ जल्द से जल्द एपिसोड आए, हम अच्छे से एंजॉय करें साथ मिलके। मैं आपको कोई स्पॉइलर नहीं देना चाहता, इसके रिगार्डिंग मैं एक अलग वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा जिसमें मैं स्पॉइलर अलर्ट दूंगा, तो जिन लोगों को स्पॉइलर चाहिए या फिर जो लोग ऑलरेडी मांगा पड़ चुके हैं उनके लिए काफी अच्छी रहेगी वो वीडियो, ठीक है। तो यार आज की वीडियो के लिए इतना ही। आप मेरे को बताना आज का एपिसोड आपको कैसा लगा और कैसी लगी आपको एक्सप्लेनेशन यार? मैं क्या चेंजेस कर सकता हूँ अपने चैनल पे, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। क्लिप्स यूज़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है यार, चैनल पे स्ट्राइक्स आ जाते हैं मेरे चैनल पे, आपको पता है पास्ट में पाँच स्ट्राइक्स आ चुके हैं, तो यार मैं फालतू का रिस्क नहीं लेना चाहता। बट यार आप प्लीज़ मेरे को बताइए, कुछ सजेशन दीजिए अगर मैं अपने चैनल को किसी तरह इम्प्रूव कर सकता हूँ तो। मैं चाहता हूँ आपके जो नीड्स हैं आपको खुश करने के लिए मैं कुछ कोशिशें करना चाहता हूँ, ठीक है। तो यार ये सब आप कमेंट सेक्शन में बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब कर लो अगर चैनल पर नए हो या फिर पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हो तो। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे पेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।